कि मैजिक बहुत सारे देखे होंगे आप लोगने एक ऐसी मैजिक की बात हम आच करेंगे मैप लोग व tecnic की कहानी सुनाने वाला हूँ और उसमें आप मैजिक को सुनेगे बहुत दिल्चस्ट मैजिक है चले शरूब परते हैं एक बार क्या हुआ कि मैं एक मेले में गया और वहां पर देखा कि एक जादुगर आया हुआ है और वह बहुत सारे मैजिक्स की ट्रिक्स बगेरा अपनी सो कर रहा है तो मैंने भी सोचे के चलो मैं भी टिकेट ले करके दिखो क्या कर ये जादु करता कैसे है या खास बात इसके चादू पर अंदर गया टिकट लेके अंदर गया पब्लिक के ओडियन्स के जो कोट था वहाँ पे जाके में बैठा तो उसने चादूगर का जैसी प्ले स्टार्ट हुआ स्टार्टिंग में तो सिंग वगेरा होती है कुछ लेडिस वगेरा आती हैं डांसिंग वगेरा करती हैं तो जैसे ही प्ले स्टार्ट हुआ उसने टेक से दिखाना सुरू किया तो उसमें common thing हो रही थी वो क्या करता था कि एक प्ले उसने करा या एक अपने ट्रिक डिकाई उसके बाद उसके साईड में एक कलश रखा हुआ था और वो कलश का सारा कशारा पानी एक नीचे एक टब रखा हुआ था उसमें उसके जो भी हो जिसको वो मानता हो गोड बगएरा जिसको जो कुछ भी हो जिसके वज़े से वो ये सब कर पा रहा हो उसके उपर पूरा कलस उल्टा कर देता था तो जितना पानी था वो सारा कशार ह् αगर चारब पता एक बिले हैं और बाफस ब्लाश रख दे था उसके बाद वो अपने अपना सैकेंड далее के सैकनड करताथा जैसी सेकेंड ट्रेक होती थी वापस यूटा अफ और लटा यूट था अपने गॉड़ के उपर जो जो बहु करता है या जा जिसको यह वह को वो कलस हाय ट्रिक के बाद उल्टा कर देता उस पे तो यहां पे थोड़ा है तंकिस वाली बात यह है कि कलस उल्टा हो जाने के बाद वो तो खाली हो गया लेकिन जैसे ही अगली ट्रिक आती थी और बापस वो कलस उठाने जाता था उसमें पानी आटोमेटिकली आ जाता था तो ये बात थोड़ी नोटिस्पिल लगी थी हाँ वो ट्रिक दिखाने वाली बातें थी वो भी समझे में आ रहीं थी पर ये कलस की जो मैंने देखा कि हाँ उसने हर एक्ट के बाद ये कॉमन चीज कर रहा है तो ये कलस बाला जादा मुझे पेंटिब लगा तो ये कैसे हो रहा था मतलब एक बार वो सारी कलस को उल्टा कर रहा था पूरा का पूरा उल्टा पबलिक के सामने करके देखा रहा था और वापस रख रहा था उसके बावजूर भी उसमें वाटर आ रहा था कहां से एक ट्रिक खतम होती थी वापस वाटर रहता था एक ट्रिक खतम होती थी और वो वर्फ क्या होती थी कि जैसे जब तक वो ट्रिक करता था तो उसके ड्यूरिंग उसके टाइम इनिंग में वो वर्फ पिगलना शुरू कर देती थी जितना टाइम उसकी ट्रिक में लगता था उतना टाइम में वो पिगल करके पानी बन जाता था और जैसे ट्रिक हतमोथी थी वो जा करके उस गलस को उल्टा कर देता, अब उस कलस के अंदर तो बर्फ थी इसलिए जो बर्फ सॉल्ड रहती थी वो उसी में रहती थी और जिसका जितनी वो मेल्ट हो gustado जितनी वो फेगल गई है, उससे जितना पानी बना, फो नीचे करता गर जाता था, इस तरीके से वो ट्रिक अपनी सो करता था, तो यहां पे एक science fact था, पोई magic नहीं था, actually यहां पे एक science fact था, तो दोस्तम नहीं था. उमीद है आप लोग समझ के होंगे कि दुनिया का हर जादू साइंस से जनम लेता है और हर जादू की पीछे एक साइंस होती है जरूरत होती है उस साइंस को समझने की उसकी लॉजिक को समझने की तो अगर यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज इसको आप लेडियो आपने लुझे की तो क्वाइ जो अजय है तो अच्रिट मार्ट है कि एक नुझा है और स्टिव एक्रणियो टो भीडियो आप लेडियो आप लेडियो आप लगों की एक लिएकित तो नुझा है